गाउं में राजनीती और राजनीत को प्रत्यक्ष रूप से पोसंड देने माले अधिकारियों और कर्मचारियों की वज़ा से वास्तविक रूप से पात्र लोगों को सरकारी सुबधाउं से वंचित करने का काम बखु भी किया जा रहा है जिसमें ग्राम प्रधान और ग्राम सचीव का मुख्य रूल सामने आता है ऐसा ही मामला आजम गर्जिले के विकासखंड पमई के अंतरगत ग्राम सबार राजापुरमाफी का है राजापुरमाफी के रहने वाले विजेंद्र कुमार का दो वर्स पहले बारिस के चलते मकान गिर गया था लेकिन आस तक सरकारी आवास नहीं मिला काफी भागदोर और मसकत के बाद किसी तरह आवास के लिए नाम दर्ज हुआ लेकिन आवास नहीं मिला इस मामले पर जब वीडियो पमई और ग्राम सचिव से बात किया गया तो उन्होंने साफ सब्दों में कहा कि विजेंद्र कुमार के पिता का नाम गलत हो जाने से आवास नहीं मिल पाया अब देखने वाली बात यहाँ यह है कि विजेंद्र कुमार के पिता का नाम गलत कहां से हुआ इस पर जब बात किया गया तो ग्राम सचिव बात करने से साफ मना कर दिये कि यहां बात साफ होती है कि ग्राम सच्चु भी गाउं की राजरीत में अपनी अप्रत्यक्षित भागीदारी निभा रहे हैं अये देखते हैं हमारे संबादाता सोनु कुमार की रिपोर्ट कि अब बताईए क्या समस्या है आपको मेरा नाम सेशनाथ है ग्राम राजयपुर्माफी पर्ष्टमावल जिला आजयमगल कस्तानियों सी तासिल फुलफूर बलाकवाई थाना है रोला समस्या यही है कि हमारे गाउं में तिर्भोन भारती ग्राम पंचायत राजयपूर के प सन 2018 में अगस्त में उसके बाद से आवास के लिए आवेदन हुआ सिक्रेटरी साहब परधान जी ले गए डाकोमेंट अधार काड़ प्रेंग पासबुक फोटो कि मंगवाए मकान का कहीं ना कहीं से कर्जा उधार लेके दिये हैं उसके बाद लिस्ट में जब नाम आ गया तो फिर संसोधन के लिए वो लोग पैसा लिए एक हजार रुपे एक बार एक बार तीन सो रुपे लिए दोनों लोग मिलके उसके बाद फिर अब जब आवास देने की बात आई लाश्ट समय पे कह रहे हैं इनका नाम गलत हो गया तो हम वही पूछना चाहते हैं सीक्रेट कि अब बिजयंदर कुमार गराम राजत्रमाथी के निवासी हूँ पनाइं जिला आजमगर के मांस ते हुआ है कि बार में मकान ध्या गया था श्क्रेट बार इसकारण से में स्कूल में इस साल से जहरां बच्चों है जहरां हो अब पर्धान और शीनीत्री आए इसको मॉय करना किया माना कर चेकागज भी लगवाएं अलाइन भी करवाएं अभी तक कोई सुनुआई नहीं हुआ है